Hello everyone and welcome to Instant Biology by Doctor Neelabh. आज बहुत समय बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ। कोविड हो जाने की वजह से तबीयत काफ़ी ख़राब हो गई थी और घर के बाकी सदस्यों को भी कोविड की प्रॉब्लम हो गई थी, लेकिन अब सभी लोग पहले से बेहतर हैं। आप लोगों को बहुत बहुत thanks. कई लोगों के पर्सनल मैसेजेस भी आए कि आ, मेरे उसके लिए वेलबींग के लिए पूछने के लिए, थैंक यू सो मच। और अब आज से जो भी हम लोग रेगुलर तरीके से वीडियोस प्रोवाइड कर रहे थे आपको, वो वैसे ही चलता रहेगा। तो आज उस लेक्चर सीरीज़ में जो हम लोग लास्ट टर्न पे छोड़ा था, जो हमने, वो क्या थी, आरडीटी हम लोग बात कर रहे थे और अलग-अलग एंजाइम्स के बारे में हम लोगों ने डिस्कशन शुरू किया था। तो आज उस, उसी क्रम में आगे बढ़ रहे हैं और बात करेंगे Polynucleotide Kinase नाम के एंजाइम की। तो आपको पता भी है काइनेज का मतलब क्या होता है। काइनेज का मतलब हुआ कि एटीपी को या फॉस्फेट को ऐड करने वाला, ठीक है, क्या हुआ, फॉस्फेट को ऐड करने वाला हुआ काइनेज का मतलब। तो एक एक स्टेप पे आगे बढ़ते चलते हैं। Polynucleotide Kinase होता क्या है जी, ये हेटेरो होमोटेट्रामेरिक है, यानी कि चार सब यूनिट्स इसमें पाए जाएंगे और सभी एक ही तरीके के हैं, होमोटेट्रामेरिक। नेक्स्ट आया मॉलिक्यूलर वेट, इसका 140 किलो डाल्टन मॉलिक्यूलर वेट है। इसका सोर्स यानी कि ये कहाँ से पाया जाता है, वो है टी फोर बैक्टीरियोफेज वायरस से ये ऑब्टेन किया जाता है Polynucleotide Kinase. और इसका जो मेन रिएक्शन है, अगर मैं इसकी इक्वेशन की बात करूं तो किस इक्वेशन पे काम करता है जी। अगर आपने एटीपी का मॉलिक्यूल लिया और यहाँ पे एटीपी के साथ आपने डी फॉस्फो डीएनए यानी कि ऐसा डीएनए जिसके फाइव प्राइम एंड पे फॉस्फेट नहीं है, ध्यान से समझिएगा, ऐसा डीएनए या आरएनए जिसके फाइव प्राइम एंड पे फॉस्फेट नहीं है, ऐसा डीएनए या आरएनए अगर आपने एटीपी के कांटेक्ट में रखा और यहाँ पे आपने जो एंजाइम लगाया वो कौन सा लगाया जी, Polynucleotide Kinase एंजाइम यहाँ पे आपने यूज़ किया, तो क्या होगा कि यहाँ एटीपी से जो फॉस्फेट है, एटीपी में आपको पता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट होता है, यानी कि एडिनोसिन के साथ तीन फॉस्फेट लगे रहते हैं, एक अल्फा, एक बीटा, एक गामा। अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पे अगर मैं बनाना चाहूँ तो ये अगर इस तरीके से सिंप्लीफाइड वर्जन बनाऊं तो ये पी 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 और ये हो गया आपका गामा फॉस्फेट, ये अल्फा, ये बीटा और ये गामा फॉस्फेट, तीन फॉस्फेट लगे हुए हैं। उसमें से क्या होता है, ये वाला जो गामा फॉस्फेट है ये आपका Polynucleotide Kinase रिमूव करता है यहाँ से और ऐड कर देता है। कहाँ पे ऐड करेगा, वहाँ पे जहाँ पे फाइव प्राइम एंड पे फॉस्फेट नहीं है, ऐसा डीएनए या आरएनए।
जो डीफॉस्फोराइलेटेड है फाइव प्राइम एंड पे, ठीक है। तो यहाँ से फॉस्फेट निकाला और कहाँ पे ऐड कर दिया, आपके डी फॉस्फो डीएनए या आरएनए पे। तो ये क्या बन गया, देखिए यहाँ पे क्या हो गया, जो एटीपी था उसके पास एक फॉस्फेट निकल गया, ये बन क्या गया जी, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट एडीपी बन गया। तो ये आपका एडीपी बन गया और ये जो, जो डीएनए या आरएनए की हम लोग बात कर रहे थे वो फॉस्फोराइलेटेड हो गया। पहले क्या था जी, ये डीफॉस्फोराइलेटेड था, पहले डीफॉस्फोराइलेटेड था, अब फॉस्फोराइलेटेड हो गया। इतनी बात समझ में आ गई होगी। तो एक्चुअली Polynucleotide Kinase जो है, तो इसका नाम ऐसे कैसे पड़ा समझने की कोशिश करेंगे। पॉलीन्यूक्लियोटाइड मतलब अगर न्यूक्लियोटाइड का एक लंबी सी चेन है आपके पास तो क्या होगा, ये एंजाइम जो है काइनेज एक्टिविटी शो करेगा, यानी कि फॉस्फेट आपका एटीपी से निकाल करके फॉस्फेट आपके जो डीएनए है, डीफॉस्फोराइलेटेड डीएनए है, उसके ऊपर जा करके ऐड हो जाए, ऐड करवा देगा। इसीलिए इसका नाम Polynucleotide Kinase है, या इसको शॉर्ट में PNK भी कहते हैं, ठीक। तो इतनी बात समझ में आ गई होगी। ये आप ध्यान रखिएगा, डीएनए ही नहीं साथ ही साथ आरएनए के ऊपर भी काम करता है, तो ये क्लियर हो गया। अब आइए बात करते हैं कि ये किस, दो तरीके के, देखिए दो तरीके के रिएक्शंस में इसका यूज हो सकता है, या इसका रिएक्शन मैकेनिज्म जो है वो दो तरीके का है। पहला जो रिएक्शन मैकेनिज्म है इसको फॉरवर्ड रिएक्शन बोलते हैं, स्ट्रेट रिएक्शन है, बिल्कुल आसान सी रिएक्शन है। देखिए इसमें हो क्या रहा है, देखिए ये एक डीएनए का स्ट्रैंड हमने लिया, इसके फाइव प्राइम एंड पे OH है, तो ये क्या हो गया, इसको आप क्या कह सकते हैं, डीफॉस्फोराइलेटेड है। डीफॉस्फोराइलेटेड क्यों बोला, क्योंकि फाइव प्राइम एंड पे फॉस्फेट ना होकर के हाइड्रोक्सिल है या OH लगा हुआ है, और थ्री प्राइम एंड पे तो OH होता ही है, आप जानते हैं। तो इसके बाद Polynucleotide Kinase एंजाइम हमने जब यूज़ किया तो क्या हो जाएगा, ये जैसे मैंने बताया एटीपी, गामा फॉस्फेट एटीपी का यूज़ करके एडीपी में कन्वर्ट हो जाएगा, और यहाँ से एक फॉस्फेट यूज़ करके आप फॉस्फेट यहाँ पे फाइव प्राइम एंड पे इसका एक फॉस्फेट यहाँ पे लगा देंगे, ठीक। बहुत आसान है, यहाँ से एटीपी का एक फॉस्फेट लिया, यहाँ पे इसका फाइव प्राइम एंड पे उसको फिक्स कर दिया, तो ये क्या हो गया जी, फॉस्फोराइलेटेड हो गया। तो ये तो हमारा, अ, हो गया क्या, फॉरवर्ड रिएक्शन। इसमें हुआ क्या, गामा फॉस्फेट फ्रॉम एटीपी हमने लिया और फाइव प्राइम एंड पे डीएनए आरएनए के फिक्स कर दिया, जैसे मैंने बताया। दूसरा रिएक्शन जो है एक्सचेंज रिएक्शन, ये थोड़ा सा कम होता है as compare to forward reaction के। तो देखते हैं इसमें क्या है। इसमें देखिए ये फाइव प्राइम एंड पे फॉस्फेट ऑलरेडी प्रेजेंट है, समझने की कोशिश करिएगा, ये फाइव प्राइम एंड पे फॉस्फेट ऑलरेडी प्रेजेंट है। अब जब आपने PNK यूज किया, Polynucleotide Kinase, तो ये क्या करेगा, यहाँ से फॉस्फेट निकाल करके, इस फाइव प्राइम एंड से फॉस्फेट निकाल करके एडीपी में ऐड कर देगा, तो बन क्या जाएगा जी, एटीपी बन जाएगा। यहाँ से फॉस्फेट निकाला, एडीपी में ऐड कर दिया, बन गया एटीपी, और यहाँ पे इस वाले एंड पे क्या बच गया, OH बच गया। पहले फॉस्फेट था, फॉस्फेट निकाला, बच क्या गया, OH, और यहाँ पर भी OH है। देखिए अब नेक्स्ट जब दोबारा Polynucleotide Kinase इसी इस पे एक्ट करेगा तो जैसा पहले रिएक्शन था, फॉरवर्ड रिएक्शन जैसे पहले हमने पढ़ा था, वही रिएक्शन फिर से होगा। यहाँ दूसरे एटीपी मॉलिक्यूल से फिर से फॉस्फेट लिया Polynucleotide Kinase ने और यहाँ पे फिर से फॉस्फेट लगा दिया। तो अब आप सोच रहे होंगे कि ये क्या ज़रूरत थी इस तरीके से करने की। आई I mean mean, यहाँ पे फॉस्फेट पहले से ही लगा हुआ था, दोबारा फॉस्फेट लगा दिया, पहले एक, एक स्टेप एडिशनल किया, OH लगाया, फिर फॉस्फेट की ऐड कर दिया। तो देखिए ये स्टेप हमारे लिए यूज़फुल है। कई बार क्या होता है, फॉस्फोराइलेटेड पहले से ही कोई स्ट्रैंड जो है वो फॉस्फोराइलेटेड रहता है और उसमें से हमें फॉस्फेट, ये वाला फॉस्फेट हटा करके रेडियो लेबल्ड फॉस्फेट को ऐड करना पड़ता है। तो ये वाला जो स्टेप है या ये वाला जो मैकेनिज्म है ये बहुत काम का है। कब? जब हम लोगों को लेबलिंग करनी है स्ट्रैंड की, तो फॉस्फेट जो लेबल्ड फॉस्फेट है उसको डायरेक्टली यहाँ पे अगर फॉस्फेट पहले से लगा हुआ था तो इसको हटाइए और अपना रेडियो लेबल्ड फॉस्फेट यहाँ पे आप जोड़ सकते हैं। रेडियो लेबल्ड फॉस्फेट आपने यहाँ पे ऐड कर दिया, ठीक। तो ये देखिए काम कैसे यूज हो गया लेबलिंग का। तो यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं Polynucleotide Kinase ने क्या किया, फॉस्फेट को रिमूव भी किया और साथ ही साथ क्या किया, नया फॉस्फेट को ऐड भी किया, यानी कि ये फॉस्फेट को रिमूवल, रिमूव करने की भी एक्टिविटी शो कर सकता है। तो चलिए इतनी चीज़ क्लियर हो गई। अब आगे बात करते हैं एप्लीकेशंस की, कहाँ कहाँ ये यूज़ हो सकता है। तो सबसे पहली एप्लीकेशन तो आपको समझ में आ ही गई होगी, फॉस्फोराइलेशन ऑफ पॉलीन्यूक्लियोटाइड। अगर एक लंबा सा डीएनए या आरएनए का स्ट्रैंड है, उसको फॉस्फोराइलेट करना है, फॉस्फेट ऐड करवाना है फाइव प्राइम एंड पे, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। देखिए ये कहाँ किस किस चीज़ के ऊपर फॉस्फेट ऐड कर सकता है, लिंकर्स के ऊपर, अडेप्टर्स के ऊपर या पीसीआर प्रोडक्ट्स के ऊपर। जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे लिंकर और अडेप्टर की बात भी मैं करूँगा वहाँ पर। लिंकर्स और अडेप्टर्स के ऊपर फॉस्फेट ऐड करवा सकते हैं और रेडियो लेबल्ड फाइव प्राइम टर्मिनाई भी हम लोग बना सकते हैं। जैसे यहाँ पे हमने बनाया, यहाँ पे दूसरा एटीपी यूज़ करिए जिसमें गामा फॉस्फेट ऑलरेडी लेबल्ड हो, गामा फॉस्फेट क्या हो, लेबल्ड हो, ऐसा आपने अगर एटीपी यूज़ किया तो उसका गामा फॉस्फेट यहाँ पे आकर के लग जाएगा और वो क्या हो जाएगा, लेबल्ड हो जाएगा, यानी कि ये स्ट्रैंड आपका लेबल्ड हो जाएगा। तो ये दो मेजर एप्लीकेशंस हैं Polynucleotide Kinase के। उम्मीद करता हूँ ये लेक्चर आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया तो प्लीज़ इसे लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। एक और चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, जो अभी कुछ दिन पहले इंट्रोडक्शन ऑफ बायोइन्फॉर्मेटिक्स ऑलमोस्ट एक डेढ़ महीने दो महीने पहले हमने लॉन्च किया था, उसका सेकेंड बैच हम फिर से लेकर के आ रहे हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो उसमें Telegram channel पे हमें डायरेक्टली मैसेज कर दीजिए, हम आपको इनरोल करवा देंगे उसमें। वो जो कोर्स है उसको आप यूज़ कर सकते हैं समर ट्रेनिंग या डेजर्टेशन के लिए, या बहुत लोग बायोइन्फॉर्मेटिक्स सीखना भी चाहते हैं तो उसके लिए भी आप इनरोल हो सकते हैं। इसके साथ ही साथ गैट बी की जो क्रैश कोर्स है वो भी चल रहा है, अगर आप उसमें इनरोल होना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमें डायरेक्टली टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। Thank you so much, have a great day.